हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से Deepak Nitrite की, जिसके ऊपर पहले भी काफ़ी वीडियोज हमने बनाए हैं और बताया था एक जो रेजिस्टेंस लेवल है उसको ये फेस कर रहा है। अगर उसको ब्रेक नहीं करता है तो स्टॉक फिर से नीचे आता हुआ नजर आएगा और सपोर्ट लेवल भी क्लियर थे, बट अब सपोर्ट लेवल जो पहले रिसेंट का था उसको ये ब्रेक कर चुका है। तो देखिए जो पहले सपोर्ट लेवल इसके बन रहे थे उसको हमने क्लियरली आपको बताया था कि यहाँ पर ये सपोर्ट ले सकता है और यहाँ पर देखिए उसने सपोर्ट लिया भी लास्ट टाइम पे और इस बार भी इसने यहीं पर सपोर्ट लेता हुआ नजर आया, बट अभी इस लाइन को इसने ब्रेक कर दिया है। पहले के सपोर्ट लेवल देखिए इस टाइप की लाइंस इसके अंदर बनती हैं और स्टॉक ने काफ़ी बार इस लाइन को टेस्ट किया है। अब ये रेजिस्टेंस की तरह काम कर रही है। स्टॉक देखिए इस लेवल तक जाता जरूर है, बट फिर से घूम के उसी लेवल तक नीचे आ जाता है। तो ये एक अच्छा खासा अब जो है रेजिस्टेंस जोन क्रिएट हो चुका है इसके लिए। तो ये जो लेवल है इसको बिल्कुल मार्क करके आपको रखना चाहिए। स्टॉक जो है जब तक इस लाइन को ब्रेक करके ऊपर की तरफ नहीं जाता है तब तक कोई बड़ी तेज़ी इसके अंदर होती हुई नज़र नहीं आएगी। बट अभी हम बात करेंगे नीचे के लेवल्स पे। देखिए जो नीचे के लेवल्स हैं पहले भी स्टॉक ने इस लाइन के ऊपर अच्छा खासा सपोर्ट लिया था। इसी लाइन को जब हम आगे एक्सटेंड करें तो इस टाइप से आप देखेंगे, ऊपर के लाइन को देखेंगे तो एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस जोन था और वीकली चार्ट इसलिए कैंडल्स आपको इस टाइप की दिखाई दे रही है। तो इन दो लाइन्स के बीच में स्टॉक ने काफ़ी टाइम निकाला है और यहाँ पर जब ब्रेकआउट दिया तो स्टॉक काफ़ी ऊपर जाता हुआ नजर भी आया। अब ऊपर के लेवल से स्टॉक जब करेक्ट हुआ है तो ये जो रेजिस्टेंस लाइन थी इसके ऊपर इसने सबसे पहले सपोर्ट लिया। आप देख सकते हैं जो सपोर्ट लेवल से यहाँ पर निकल कर आ रहे हैं कि सपोर्ट इसी लाइन के ऊपर पहले लिया, अगेन इसी लाइन के ऊपर फिर से आता हुआ नजर आया जब ऊपर से स्टॉक नीचे आया, बट अब इस लाइन को ये ब्रेक करता हुआ नजर आ रहा है। तो वीकली चार्ट पे अभी कैंडल कंप्लीट नहीं हुई है, तो अगर कैंडल नीचे ही कंप्लीट होती है तो स्टॉक बिल्कुल काफ़ी वीक हो सकता है और नीचे की जो लाइन है उसके ऊपर दोबारा से सपोर्ट ले सकता है, जैसे पहले इसने नीचे की लाइन पे सपोर्ट लिया था। जो नीचे की लाइन पे सपोर्ट का मतलब है लगभग सत्रह सौ बीस रुपये के लेवल ये स्टॉक जो है दिखा सकता है अगर इस लाइन के आसपास आता है तो। अगर इस लाइन को ब्रेक कर देता है तो स्टॉक फिर से पंद्रह सौ तीस रुपये के लेवल भी दिखा सकता है, क्योंकि ये लाइन काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है। पहले इस लाइन से पहले ये जो है घूम गया था, बट अभी जो फायर वाला केस हुआ वहाँ से स्टॉक के ऊपर फिर से प्रेशर बनता हुआ नजर आया और स्टॉक जो है वहाँ से नीचे आता हुआ नजर आ रहा है। अभी लाइव मार्केट में वन सेवन नाइन थ्री के आसपास स्टॉक जो है काम कर रहा है, बट जब आप वीडियो देखेंगे हो सकता है लेवल्स कुछ डिफरेंट हों, बट आपको टेक्निकली ये सिर्फ ये देखना है कि किस लेवल के ऊपर ये सपोर्ट ले सकता है। सपोर्ट लेने का है यहाँ पर तो सबसे पहला लेवल तो आपको देखना है सत्रह सौ अस्सी का। सत्रह सौ अस्सी को अगर ब्रेक करता है तो ये स्टॉक जो है सत्रह सौ बीस के आसपास आ सकता है और अगर उसको भी ब्रेक, ब्रेक कर देता है तो स्टॉक जो है फिर काफ़ी ज़्यादा वीक होगा और पंद्रह सौ तीस रुपये के लेवल्स भी दिखा सकता है। तो वीकली चार्ट में देखिए थर्टी सेवन के आसपास की आरएसआई है, यानी आरएसआई काफ़ी कमज़ोर है, स्ट्रेंथ नहीं है चार्ट के अंदर। जैसे यहाँ पर हमने पहले भी बताया हमेशा स्टॉक की जो आरएसआई है सिक्सटी के ऊपर अगर होती है तब उसके अंदर स्ट्रेंथ आती है। तो यहाँ पर देखिए इसने क्रॉस किया तब स्ट्रेंथ आई, बट अभी स्ट्रेंथ जो है थर्टी सेवन के आसपास की है, यानी अभी इसके अंदर टाइम वाइज भी और थोड़ी प्राइस वाइज भी करेक्शन हो सकती है। स्टॉक देखिए डेली चार्ट के ऊपर थर्टी थ्री के आसपास की आरएसआई के साथ में फिफ्टी के आरएसआई हमें चाहिए। टोटली स्टॉक जो है इस टाइप से डाउन ट्रेंड में आपको दिखाई देगा।
तो ट्रेंड आप देख सकते हैं किस टाइप का, जैसे मैंने पहले भी आपको मार्क करके दिखाया था कि जब तक इस लाइन को क्रॉस नहीं करता है तब तक इसके अंदर कोई बड़ी तेज़ी आती हुई नज़र नहीं आएगी। चार बार स्टॉक जो है इस लाइन को क्रॉस करते करते रहा है। तो पहले भी देखिए इस टाइप से नीचे आया स्टॉक, फिर से नीचे आया और यहाँ पर और नीचे आता हुआ नजर आ रहा है। और लो देखेंगे तो ये तो हाई है, तो पहला हाई यहाँ पर लगा, सेकंड हाई स्टॉक का यहाँ लगा है, थर्ड हाई यहाँ पर लगाया है, फोर्थ हाई इस लेवल के आसपास है। तो फिफ्थ हाई अगर लगाता है तो इससे भी नीचे आता हुआ नजर आ सकता है। अगर लो की बात करें तो पहला लो देखिए यहाँ पर बनता है, फिर यहाँ और उसके बाद यहाँ और उसके बाद और भी नीचे लो बनता हुआ नजर आ रहा है। तो इस टाइप से स्टॉक जो है टोटली डाउन ट्रेंड में है। अगर नीचे की लाइन को ड्रॉ करेंगे तो इस टाइप से ड्रॉ होगी और ऊपर की लाइन को ड्रॉ करेंगे तो इस टाइप से होगी। अगर जैसे मैंने आपको बताया 1780 का लेवल ब्रेक करता है तो स्टॉक जो है 1720 रुपये तक आता हुआ नजर आ सकता है। और जैसे मैंने बताया स्टॉक अगर फिर से थोड़ा सा बाउंस बैक करके नीचे की तरफ आएगा तो 1530 रुपये के लेवल भी दिखा सकता है। अच्छा स्टॉक है बट डाउन ट्रेंड के अंदर है। जब ट्रेंड चेंज होगा, जब स्ट्रेंथ चार्ट के अंदर आएगी, जब गिरावट रुकेगी, उसके बाद इसके अंदर कोई फ्रेश बाय करने की सलाह है या फिर एवरेज करने की सलाह है। अभी इस टोटली स्टॉक को अवॉइड करके चलना चाहिए। अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं तो स्टॉप लॉस लगा के ही ट्रेडिंग कीजिए, क्योंकि स्टॉक थोड़ा सा ज़्यादा नीचे जाता हुआ इस टाइम पे नज़र आ रहा है। अगर 1780 को ब्रेक करता है तो। Thank you, धन्यवाद।